ओके सो गाइस स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नई वीडियो में। सो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप कुछ इस टाइप की फ़ोटो एडिट कर सकते हो snabseed एप्लीकेशन में। सो गाइस वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना, पसंद आए तो लाइक करना। और हाँ, इस वीडियो में जितना भी बैकग्राउंड और पीएनजी मैं यूज करूंगा सबका लिंक आपको नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, सिंपली वहां पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। सो गाइस बिना देरी के मैं डायरेक्ट आपको लेके चलता हूँ मोबाइल के स्क्रीन पे।
सो यारो सबसे पहले आपको इस फ़ोटो को ओपन करना है snabseed एप्लीकेशन में। तो मैं इस फ़ोटो को शेयर कर लेता हूँ, आप भी अपनी फ़ोटो को शेयर कर सकते हो। यहाँ पे आपको पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करके और पहला टूल मिलेगा आपको टोन इमेज का, ठीक है। इस पे क्लिक करके यहाँ पे जितने टूल हैं ना एडजस्टमेंट के सबको बढ़ाना है। तो मैं सिंपली दिखा देता हूँ, ब्राइटनेस को बढ़ा के, कॉन्ट्रास्ट को भी, सैचुरेशन को भी, एम्बिशन को भी, हाईलाइट को भी, और यहाँ से शैडो को कम करके फिर यहाँ से आपको डन करना है। और यहाँ पे पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करके आपको चलना है डिटेल्स पे, स्ट्रक्चर को बढ़ा के शार्पनिंग को बढ़ा देना है, ठीक है। फिर आपको पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है, यहाँ से चलना है आपको डाई डबल एक्सपोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके पेन प्लस वाला आइकन पे क्लिक करेंगे आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपको एक बैकग्राउंड को चूज कर लेना है जिसका लिंक मैं दे दिया हूँ नीचे। बीच वाले पे क्लिक करके आपको इसमें से सबसे ज़्यादा आपको ओवरले पे रखना है, ध्यान से रखना है। तो ओवरले पे क्लिक करके आपको यहाँ से चलना है लेयर पे, यानी कि क्रॉस एरो पे। यहाँ पे क्लिक करके आपको व्यू एडिट्स पे जाना है। व्यू एडिट्स पे जाने के बाद आपको यहाँ पे डबल एक्सपोर्ट पे क्लिक करके बीच वाला ब्रश को चूज़ कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक अप एरो है, डाउन एरो है, ठीक है। तो आपको हंड्रेड करके ऐसे कपड़ों पे पेंट कर लेना है। तो मैं वीडियो को फास्ट और फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि आपका टाइम बच सके। इसी बीच आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे भाई तो प्लीज़ यार लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। अगर यहाँ पे ब्रश करते टाइम गलती से बाहर हो चुका ना तो इसको जीरो करके रिकवर कर सकते हो, ठीक है। तो मैं पूरे कपड़े पे ऐसे पेंट कर देता हूँ। जैसे पेंट करेंगे ना तो आपकी फ़ोटो बिल्कुल cb editing वाली कपड़े का कलर का लुक आ जाएगा, देख सकते हो आपके आंखों के सामने ही है, ठीक है। तो सिंपली मैं पूरे कपड़े पे ऐसे ड्रॉ कर लेता हूँ। ड्रॉ करने के बाद आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है कि इसके बाद आपको क्या करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे नॉइज़ के लिए माफ़ करना, तो आपको यहाँ पे आपको चलना है क्रॉस एरो पे और यहाँ से डन कर देना है। देखिए बिफोर देन आफ्टर, ठीक है। आपको यहाँ पे फिर ब्रश वाले पे क्लिक करके आपको चलना है यहाँ पे डबल एक्सपोर्ट पे सेम, ठीक है। और यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे ना तो आपकी गैलरी इस बार भी ओपन हो जाएगी। तो ये वाला बैकग्राउंड को चूज़ कर लेना है और फोटो के बराबर रख के आपको यहाँ से ओपासिटी पे क्लिक करके ओपासिटी को हंड्रेड कर देना है, ठीक है। यहाँ से डन करेंगे फिर से आपको लेयर पे जाना है, यानी कि क्रॉस एरो पे, और यहाँ पे क्लिक करके व्यू एडिट्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे डबल एक्सपोर्ट पे और बीच वाला ब्रश को चूज़ कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से इसके बैकग्राउंड पे ऐसे पेंट करना है। तो इस बार भी मैं वीडियो को फास्ट और फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि इस बार भी आपका थोड़ा सा टाइम बच सके, ठीक है। तो आपको जैसे यहाँ पे अपनी बहुत बारीकी से ध्यान से अपने जितने बैकग्राउंड है ना साइड से सब पे ऐसे ड्रॉ कर लेना है ताकि आपका बैकग्राउंड जो है ना बिल्कुल चेंज हो जाए। यहाँ पे आपको कुछ खास नहीं लग रही होगी फ़ोटो, लेकिन भाई साहब जो हम लाइटरूम में कलर ग्रेडिंग करेंगे ना बहुत ही कमाल हो जाएगी आपकी फ़ोटो। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि बहुत सिंपल सिंपल ट्रिक बताऊंगा, बहुत सिंपल सिंपल तरीका बताऊंगा कि कैसे आप अपनी फ़ोटो में ना कलर ग्रेडिंग कर सकते हो लाइटरूम में, बिल्कुल रियल वाला लुक आएगा, cb editing वाली आएगा लुक, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैं बहुत बारीकी से यहाँ पे ध्यान से पूरे बैकग्राउंड पे ऐसे ड्रॉ कर लेता हूँ। अगर एक बार और आपको याद दिलाता हूँ कि इसी बीच आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं की हो तो आपके पास टाइम है, वीडियो को लाइक कर सकते हो और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि आपको हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है मेरे भाई, प्लीज़ यार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को भी लाइक कर देना, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने पूरे बैकग्राउंड में ऐसे ड्रॉ कर लिया है। ड्रॉ करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है देख सकते हो, सिंपली आपको मैं यहाँ पे यहाँ से थोड़ी सी एडजस्टमेंट करके डायरेक्ट आपको लेके चलूँगा लाइटरूम में। तो यहाँ पे जितने हैं ना आपको बहुत बारीकी से बहुत ध्यान से पूरे बैकग्राउंड पे ड्रॉ कर लेना है, ताकि इससे आपको होगा ना कि मतलब फिर देखने में रियल वाला लुक आए। थोड़ा टाइम दे के करना, लेकिन हाँ बढ़िया से करना। जैसे यहाँ पे ज़्यादा हो जाए ना तो आपको यहाँ पे अमाउंट को जीरो करके ऐसे पूरी बारीकी से ऐसे ड्रॉ करके पूरी बारीकी से आपको वहाँ पे बैकग्राउंड पे फिर ड्रॉ कर लेना है। तो सिंपली मैं देख सकते हो कि मैं पूरे बैकग्राउंड पे ऐसे ड्रॉ कर लिया। थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि photo editing में ही लगता है टाइम। यहाँ पे आपको डन कर देना है। डन करने के बाद बैक चलना है। बैक चलने के बाद आप देख सकते हो बिफोर आफ्टर, ठीक है। फिर पेंसिल वाला आइकन पे जाके आपको यहाँ पे चलना है टोन इमेज पे, और यहाँ पे थोड़ी सी एडजस्टमेंट करेंगे, जैसे ब्राइटनेस को बढ़ा दिया, कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा दिया, सेचुरेशन को हल्का सा प्लस कर दिया, उसके बाद एम्बिशन को बढ़ा दिया, हाईलाइट को बढ़ा दिया, शेडो को माइनस कर दिया, ठीक है। इतना काम करने के बाद आपको डन करना है। डन करने के बाद यहाँ से आपकी फ़ोटो सेव हो जाएगी। इसी फ़ोटो को मैं ओपन कर लिया हूँ लाइटरूम में। सबसे पहले आपको चलेंगे यहाँ पे कलर वाले टूल पे, ध्यान से देखना है यहाँ पे, और यहाँ पे वाइब्रेंस को बढ़ाएंगे, टिंट को थोड़ा सा बढ़ा देंगे, और जो टेम्परेचर है ना भाई साहब देखो फ़ोटो कितनी अमेजिंग लग रही है। बस थोड़े से एडजस्टमेंट में आपको मिक्स टूल में जाना है और रेड कलर के ह्यू को बढ़ा के सैचुरेशन को कम करना है। यहाँ पे सैचुरेशन को कम करके ह्यू लुमिनेंस को बढ़ा देना है। ब्लू कलर के ह्यू को कम करके सैचुरेशन को बढ़ा देना है, देख सकते हो। नेक्स्ट टूल पे जाएंगे, स्ट्रक्चर को बढ़ाएंगे, क्लैरिटी को बढ़ाएंगे और यहाँ से नेक्स्ट टूल पे जाके शार्पनिंग को बढ़ा देंगे, कलर नॉइज़ को, कलर नॉइज़ रेडिएशन को और स्मूथनिंग को बढ़ा देंगे। नेक्स्ट टूल पे जाएंगे, एक्सपोर्ट को थोड़ा सा बढ़ाएंगे, कॉन्ट्रास्ट को भी थोड़ा सा बढ़ा देंगे, हाईलाइट को भी, और यहाँ से आपको ब्लैक को प्लस करना है और वाइट को माइनस करना है। देख सकते हो भाई साहब फ़ोटो क्या गजब लग रही है, बहुत ही अमेजिंग लुक आ रहा है। इस फोटो को फुल एचडी में सेव करने के लिए शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एक्सपोर्ट एज पे क्लिक करोगे ना, आपकी फ़ोटो फुल एचडी में सेव हो जाएगी।
होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक मारना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।